यह वो स्थान है जहां पर भीम ने अपनी गदा से पहाड़ के ऊपर प्रहार किया था।
तो हनुमान जी महाराज ने वो उसके परीक्षा लेने के लिए, उसका अहंकार दूर करने के लिए बा यहाँ पे बूढ़े बंदर रूप धारण करके बैठ गए।
तो भीम को अपनी शक्ति के ऊपर बहुत घमंड हो गया था, प्राउड हो गया था कि मैं मेरे से बलशाली और मेरे से शक्तिशाली कोई नहीं है।
हाँ जी।
तब उनका घमंड तोड़ने के लिए हनुमान जी महाराज यहाँ पर बूढ़े वानर के रूप में लेटे हुए थे।
हाँ जी।
पांडु आए तो पांडवों ने आग्रह किया कि हे वानर राज, अपनी पूंछ हटाइए और हमें मार्ग दीजिए।
दोस्तों आज फिर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक ऐसी ऐतिहासिक जगह जो महाभारत काल से जुड़ी हुई जगह है। दोस्तों अभी हम इस समय हैं एक जंगल में। आप मेरे पीछे देखोगे तो इधर पहाड़ है और जंगल है। तो दोस्तों ये सरिस्का का जंगल है और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ पांडुपोल, यानी कि नाम से ही पता लगता है कि भाई पांडुपोल। दोस्तों बताया जाता है कि जब पांडव यहाँ पे अज्ञातवास काट रहे थे तो अज्ञातवास के कारण वो यहाँ पे घूम रहे थे, तो एक बार भीम ने क्या किया, मतलब अपनी गदा से पहाड़ के ऊपर वार किया और वहाँ पर एक छेद बन गया है। तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं उस जगह को देखने के लिए और वहाँ पे उस जगह के बारे में जानने के लिए। तो आप लोग अगर यहाँ पे आना चाहते हो तो मैं पूरा आप लोगों को बता देता हूँ आप यहाँ पे किस तरीके से आ सकते हो। यहाँ से हम लोगों को चलना है पांडुपोल जी के लिए। तो यहाँ पे अगर आप नज़दीक देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है सरिस्का टाइगर रिजर्व। ये यहाँ पे एक बड़े से पत्थर के ऊपर लिखा हुआ है सरिस्का टाइगर रिजर्व। इधर हम लोगों को जाना है यहाँ से इधर की साइड में। और अगर आप लोगों को मैं बताऊँ तो ये जो रास्ता है ये पीछे से आता है अलवर से और ये जयपुर के लिए कनेक्टेड है और ये एन एच आठ में भी मिलता है। तो हम लोग अभी यहाँ से चलेंगे सीधा कहाँ पर, पांडुपोल। इस रास्ते से हम लोगों को चलना है। ये सरिस्का का जो मेन गेट है वो मेन गेट है ये। यहाँ से हम लोग लेंगे टिकट और मैं आप लोगों को बता देता हूँ हम लोग बाइक से आए हैं तो यहाँ पे जो बाइक का टिकट है ना वो पचपन रुपये का है। बाकी आप यहाँ पे सफारी से जाना चाहते हो, अपने प्राइवेट व्हीकल से जाना चाहते हो, उसका चार्ज यहाँ पे अलग है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अंदर। जो आपको सामने एक पशु दिख रहा है ना, ये एक सांभर का पशु है, मतलब इसका नाम है सांभर। ये यहाँ पे रास्ते में एक तिराया आता है। ये जो रास्ता आ रहा है इधर से, ये आता है टहला से और इधर आपको जाना है पांडुपोल। दोस्तों अभी हम लोग यहाँ से जंगल से जब जा रहे हैं ना तो हम लोग यहाँ पे रुके हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखो यहाँ पे देखो कुछ मोर हैं। मैं इनके पास नहीं जाऊँगा, इनको डिस्टर्ब नहीं करूँगा। और देखो यहाँ जो जंगल है ना भाई, उसके अंदर मतलब अभी हिरन है। देखो मैं कोशिश करता हूँ, देखो एक आप लोगों को दिखेगा तो, और अगर इसके नज़दीक हम जाएंगे ना तो ये भाग जाएगा। देखो ये देखो भाई, मैं जूम कर देता हूँ, देखो ये गया। दोस्तों अभी हम लोग पहुँच गए हैं यहाँ पे पांडुपोल जी का जहाँ पे मंदिर है, तो वहाँ पे हम लोग अभी पहुँच गए हैं और हमारे साथ में है महाराज जी। तो महाराज जी से हम पूरी जानकारी लेंगे। महाराज जी आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल पे, आपने हमें समय दिया जो।
जय श्री राम।
और महाराज जी अपना परिचय दीजिए और जो यहाँ की जो पांडुपोल का जो हिस्ट्री है, इतिहास है, उसको आप विस्तार से बताइए ताकि ये जो जानकारी है और लोगों तक पहुँच सके।
बिल्कुल बिल्कुल। मेरा शुभ नाम चेतन शर्मा है, पंडित चेतन शर्मा। और यहाँ पांडुपोल का जो इतिहास है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे जब पांडवों को बारह वर्ष का वनवास हुआ था तो एक वर्ष का अज्ञात वर्ष हुआ था। जो अज्ञात वर्ष बिताया था पांडवों ने वो इस जगह बिताया था।
हाँ जी।
तो यहाँ से एक किलोमीटर आगे भीम ने अपनी गदा से पहाड़ तोड़ा था, जिसको पोल के नाम से जाना जाता है। तब इस जगह का नाम पांडुपोल रखा गया था।
अच्छा, भीम जी ने जब मतलब गधा से अगर पहाड़ के ऊपर,
गदा से प्रहार किया था तभी वो पहाड़ टूट के मतलब एक पोल टाइप में बन गया था। तो भीम को, हाँ, रास्ता बन गया।
उसमें मतलब एक रास्ता बन गया है उसमें।
तो भीम को अपनी शक्ति के ऊपर बहुत घमंड हो गया था, प्राउड हो गया था कि भाई मेरे से बलशाली और मेरे से शक्तिशाली कोई नहीं है।
हाँ जी।
तब उनका घमंड तोड़ने के लिए हनुमान जी महाराज यहाँ पर बूढ़े वानर के रूप में लेटे हुए थे।
हाँ जी।
पांडु आए तो पांडु ने आग्रह किया कि हे वानर राज अपनी पूंछ उठाइए और हमें मार्ग दीजिए। तो हनुमान जी ने कहा भाई मैं बुढ़ा वानर हूँ, मैं पूंछ उठा नहीं पाऊँगा, आप उठाइए और निकल जाइए। तो जैसे ही पूंछ उठाई तो उनसे पूंछ उठ नहीं पाई थी, यानी कि हिल भी नहीं पाई थी। तब उन्होंने समझी कि भाई कोई ये तो महाशक्ति हैं, तो उन्होंने क्षमा याचना की कि आप कौन हैं तो दर्शन दीजिए। तब हनुमान जी ने यहाँ पे लेटी हुई मुद्रा में दर्शन दिए थे। ये जो मूर्ति है जो पूरी लेटी हुई विराजमान इसी प्रकार से मूर्ति हनुमान जी महाराज की है। यहाँ पे जो भी श्रद्धालु आते हैं वो शनिवार, मंगलवार और महीने की पूर्णमासी उस दिन अपने प्राइवेट व्हीकल से आते हैं।
अच्छा महाराज जी ये बताइए, जो ये यहाँ पे मंदिर है ये कितना पुराना है ये?
हाँ जी, ये काफ़ी प्राचीन टाइम का, मतलब कि टाइम के अनुसार यहाँ पे डेवलपमेंट हो गया था। पहले कुछ नहीं था, अब टाइम टाइम के अनुसार तो वो होता ही रहता है परिवर्तन।
हाँ। कुछ ऐसा बताते हैं लोग कि जब यहाँ पे पांडव अज्ञातवास काटने के लिए आए थे तो ऐसा बताते हैं कि उन्होंने हनुमान जी की यहाँ पे अपने हाथों से उन्होंने पूजा भी की थी, ये सही बात है?
पूजा की पूजा की थी और मूर्ति की स्थापना उन्हीं के द्वारा यहाँ पे।
हाँ। अच्छा, यहाँ पे जो पहले मूर्ति थी वो ये अभी वो मूर्ति वो पुरानी वाली है या फिर पुरानी वाली मूर्ति है?
हाँ, वही पुरानी, वही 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 स्वयं रूप है ये।
तो उन्होंने ही स्थापित की थी यहाँ पे मूर्ति।
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, यहाँ पे जैसे अगर अपने को आना हो तो यहाँ से कौन कौन से रास्ते हैं?
भाई यहाँ से तीन गेट होते हैं यहाँ क्या, एक फर्स्ट गेट तो होता है सरिस्का गेट होता है, सेकंड अपने टाला गेट होता है और थर्ड अपना सिलीबेरी गेट होता है।
हाँ हाँ।
तीन गेटों से यहाँ पे एंट्री होती है, जो शनि, मंगल और महीने की पूर्णमासी, इन तीनों डे को वो अलाउड अपने प्राइवेट व्हीकल से अलाउड है।
हाँ। और यहाँ पे जैसे मेला भी लगता है, वो कब लगता है मेला?
बिल्कुल बा वो लगता है हमारे भादवे में लगता है, बड़ा मेला लगता है।
हाँ।
दो मेले लगते हैं, एक छोटा मेला होता है, एक बड़ा मेला होता है।
हम्म।
और फिर बाबा का जो भी जन्मोत्सव रहता है, हनुमान जन्मोत्सव, वो मनते ही हैं।
वो कार्यक्रम रहते ही रहते हैं।
दोस्तों, पंडित जी ने हमें जो जानकारी दी वो बहुत अच्छी जानकारी दी, क्योंकि हमें भी इतनी जानकारी यहाँ के बारे में नहीं थी। हालांकि मैं भी अलवर का ही रहने वाला हूँ, मुझे जगह के बारे में तो पता है, पर जानकारी मुझे भी कुछ जानकारी मिली तो मुझे भी अच्छा लगा। और आप लोगों से एक विनती है, इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास में, अपने फैमिली वालों के, रिश्तेदारों के पास में शेयर कीजिए, ताकि ये जो जानकारी है उन लोगों तक भी पहुँचे। और आप लोगों से विनती है, एक बार यहाँ पे ज़रूर आइए और अपनी मनोकामनाएं हैं जो वो मनोकामना आप अगर यहाँ पे मांगोगे तो वो पूर्ण होती है आप लोगों की। तो मैं तो आप लोगों से बोलूँगा कि यहाँ पे आइए और ये सरिस्का का जंगल है जो, इसको भी देखिए और यहाँ पे आइए हनुमान जी के दर्शन करने के लिए।
दर्शन
पंडित जी से इतिहास जानने के बाद में मैंने लेटे हुए हनुमान जी के दर्शन किए और उसके बाद में मैं निकल पड़ा उस जगह को देखने के लिए जहां पर भीम ने अपनी गदा से पहाड़ के ऊपर प्रहार किया था और वहां पर एक बड़ा सा छेद बन गया जिसको पांडुपोल के नाम से जाना जाता है। और रास्ते में चलते हुए हमें कुछ जंगली जानवर दिखाई दिए जैसे हिरन, लंगूर। और रास्ते में हम लोग जब जा रहे थे तो हमारी मुलाकात हुई एक महाराज जी से। तो उस महाराज जी से बातचीत होते गई होते गई तो पांडवों की बात छिड़ गई और उस इतिहास के बारे में हमने थोड़ा सा महाराज जी से पूछा।
मेरा नाम भंवरानंद है। यहाँ ये अवधूत परमहंस आश्रम अनसुईया चित्रकूट बना हुआ है। यहाँ पांडुपोल में वनवास काल में पांचों पांडु द्रौपदी सहित आए थे। वो पा, पांडु को शर्त थी कि बारह वर्ष का वनवास होगा, तेरहवां वर्ष अज्ञातवास होगा। अज्ञातवास का मतलब होता है कि अगर बारह वर्ष तक दिख जाते तो कोई बात नहीं थी, बकाया अगर तेरहवां वर्ष अज्ञातवास में दिख जाते तो उनको फिर बारह वर्ष वनवास और तेरहवां वर्ष अज्ञातवास व्यतीत करना पड़ता। तो वो इधर से रा, राजा विराट के नगर छिपने के लिए जा रहे थे, अपने को छिपाने के लिए। इधर पवन पवन पुत्र हनुमान जो है तो सोचे कि पवन पुत्र भीम भी है, ये हमारा भाई लगता है और यहाँ से जा रहा है, इसके पास दस हजार हाथी का बल है और उस दस हजार हाथी के बल का उसमें अहंकार है। अहंकार बस कुछ ऐसा काम कर देगा जिससे कि ये नष्ट हो जाएगा और फिर जो है तो बारह वर्ष वनवास और तेरहवां वर्ष अज्ञातवास भोगना पड़ेगा। तो हनुमान जी महाराज ने वो उसके परीक्षा लेने के लिए, उसका अहंकार दूर करने के लिए बा यहाँ पे बूढ़े बंदर रूप धारण करके बैठ गए। यहाँ पे जब बूढ़े बंदर रूप धारण करके लेट गए, लेटने के बावजूद वहाँ उधर से भीम, पांचों पांडु आ रहा था। भीम ने कहे, अय बंदर, यहाँ से हमको रास्ता दे दे, हम चले जाएं, क्योंकि क्षत्रिय का धर्म होता है किसी को लांघ के नहीं जाए।
उसको किसी तरह से हटा के जाए। वो बंदर था, कोई दुश्मनी नहीं था कि लिटता बिड़ता। हनुमान जी महाराज ने बोले कि अरे भाई, हम तो बूढ़ा बंदर हैं, हमसे पूंछ हिलती जुलती नहीं है, आप जो है तो इस पूंछ को हटा के और यहाँ से निकल जाएं। भीम ने कहा भाई तुम नहीं मानता है, ले हम ही हटाए दे रहते हैं। उसको जो है भीम को उन्होंने हटाने का कोशिश, भीम ने हनुमान जी महाराज के पूंछ को हटाने का कोशिश की, नहीं उठी, पूरा प्रयास लगा दिए तब भी, भी नहीं उठी, पूरी ताकत लगा दिए। तब उनके माइंड में आया कि ये कोई महान शक्तिशाली है, कोई सिद्ध ऋषि मुनि है या कोई देवता है जिससे हमारी पूंछ भी नहीं हिल सकती। ऐसे में अर्जुन भीम ने जो है तो प्रार्थना की हनुमान जी महाराज से कि हमें आप दर्शन दो, आप कौन हैं। हनुमान जी महाराज ने उनको दर्शन दिए हनुमान रूप में और आशीर्वाद दिया और आगे जो है तो वो चले गए। यहाँ पे बूढ़ा हनुमान जी नाम का मूर्ति का स्थापना किए, जो ये दस सीढ़ी ऊपर बूढ़ा हनुमान जी महाराज का मूर्ति का स्थापित है। आगे जब गए तो रास्ता बंद था, दुर्योधन ने अपना गुप्तचर लगा रखा था उनको देखने पकड़ने के लिए। तो उन्होंने जो है तो पांडुपोल जिसका नाम है, उसको पांडुपोल का मतलब होता है पांडुओं के द्वारा की गई छेद, पांडुओं के द्वारा किया गया होल। उसको वहाँ से जा कर के उसने जो है तो छेद किया, भीम ने उसको छेद किया और पांचों उस रास्ते नाला से और सीधे राजा विराट के नगर को चले गए।
दोस्तों यह वो स्थान है जहां पर भीम ने अपनी गदा से पहाड़ के ऊपर प्रहार किया था और वहां पर एक बड़ा सा छेद बन गया था। इस जगह का नाम है पांडुपोल, पांडवों के द्वारा किया गया छेद यानी कि पांडुपोल। यहाँ पर लोग देश विदेश से इस जगह को देखने के लिए हर साल लाखों की संख्या में यहाँ आते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से अगले वीडियो में। वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा आप लोगों को वीडियो, और आपके वहाँ पर भी अगर कोई ऐसी जगह है ऐतिहासिक तो हमें ज़रूर बताइएगा, हम उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। मिलेंगे आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को हमारी तरफ से जय हिंद जय भारत। अपना ख्याल रखिएगा।